हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार यूट्यूब चैनल Fresher classes में। तो फ्रेंड्स, ये जो वीडियो रहने वाला है यह आपका साइंस का Practice set नंबर 4 रहने वाला है, जो आपका बेस होगा प्रीवियस ईयर पे बेस्ड होगा। ठीक है, तो जो भी बच्चे Bihar Deled entrance exam 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए ये तैयारी में बहुत ही हेल्पफुल रहेगा ये वीडियो। तो जो भी बच्चे विजिट किए हैं ये वीडियो को, तो वीडियो पूरा देखें और अंत तक बने रहे वीडियो के साथ। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। क्या बोल रहा है पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से तत्वों के वर्गीकरण का वर्तमान में क्या आधार है। ठीक है, तत्व मतलब इंग्लिश में एलिमेंट, तत्व को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एलिमेंट बोलते हैं, और वर्गीकरण का मतलब क्लासिफिकेशन बोलते हैं। ठीक है, तो बोल रहा है कि तत्वों का जो क्लासिफिकेशन हुआ है अभी वर्तमान समय में, वो किसके आधार पर है। वर्तमान में जो अभी हम लोग जो पीरियोडिक टेबल यूज करते हैं एलिमेंट का, तो वो किस आधार पर उसको बांटा गया है। तो हमेशा याद रखिएगा, उसको बांटा गया है तत्वों का परमाणु संख्या पर। किसको, किस पे बांटा गया है, एटॉमिक नंबर पे बांटा गया है। किस पे बांटा गया है, एटॉमिक नंबर पे बांटा गया। ठीक है, तो आपका ऑप्शन ए राइट हो गया। ठीक है, अच्छा, एटॉमिक नंबर पे बांटा गया है, तत्वों के परमाणु संख्या पे तो बांटा गया है, तो किस आधार, किस आधार पे बांटा गया है, तो आपको इसको सजाया गया है। तो तत्वों को जो सजाया गया, तत्वों को बढ़ते परमाणु संख्या के आधार पर किसमें सजाया गया है, तो तत्वों को बढ़ते, तत्वों को कैसे सजाया गया, तो बढ़ते परमाणु संख्या के आधार पर, मतलब इंग्लिश में बोले तो increasing order of atomic number के आधार पर एलिमेंट को सजाया गया है। ठीक है, मैं चलते हैं आगे, तो आपका ऑप्शन ए याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, घरेलू विद्युत परिपथ में उदासीन तार का रंग होता है। विद्युत परिपथ में उदासीन तार का रंग होता है, जैसे इलेक्ट्रिक सर्किट होता है, ठीक ना, तो उसमें जो उदासीन तार होता है, उदासीन तार मतलब इंग्लिश में न्यूट्रल, न्यूट्रल वायर बोल सकते हैं, ठीक है। तो न्यू जो उदासीन तार होता है या न्यूट्रल वायर जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, उसका रंग आपसे पूछा है। रंग मतलब कलर पूछा है, तो किस कलर का होता है? तो हमेशा याद रखना है ऑप्शन सी, कैसा कलर होता है? ब्लैक कलर का होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अंगूर में कौन सा अम्ल सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? किसमें पूछ रहा है? अंगूर में कौन सा अम्ल जो है, अम्ल, कौन सा अम्ल मतलब एसिड, कौन सा एसिड पाया जाता है अंगूर में सबसे ज़्यादा मात्रा में? तो हमेशा याद रखना है ऑप्शन बी, कौन सा एसिड? टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। कौन सा अम्ल? टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। हो गया। और देख लेते हैं अदर एग्जाम्पल को। अच्छा, ऑक्सेलिक अम्ल किस में पाया जाता है? तो ऑक्सेलिक अम्ल जो है आपका पाया जाता है जैसे पालक में, पत्ता गोभी में, अच्छा से लिख देते हैं थोड़ा, पालक में पाया जाता है आपका ऑक्सेलिक अम्ल और पत्ता गोभी में, ठीक है। तो और टमाटर में भी लिख सकते हैं, टमाटर में भी पाया जाता है। अच्छा, सल्फ्यूरिक अम्ल किस में पाया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल तो ये आपका पाया जाता है शलजम में, ठीक है। और हरी पत्तेदार सब्जियां में, हरे पत्तेदार सब्जी में, ठीक है ना, ये सब में पाया जाता है आपका सल्फ्यूरिक अम्ल। और मैलिक अम्ल किस में पाया जाता है? तो मैलिक अम्ल आपका पाया जाता है अधिकतर करके सेब में, ठीक है। और पाया जाता है गाजर में, और पाया जाता है बीन्स में। तो ये सब लिख लो, हो सकता है कि आपको आपका एग्जाम में इस सबसे हेल्प मिल जाए, ठीक ना। तो जुड़ा हुआ सब यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी राइट, टार्टरिक अम्ल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। गोल्गी निकाय स्थानिक रूप से किससे संबंधित है? गोल्गी निकाय स्थानिक रूप से किससे संबंधित है? तो ये आपका संबंधित होता है ईआर से। किससे संबंधित होता है? इसको ईआर इंग्लिश में बोलेंगे, ईआर से संबंधित होता है। और ईआर का मतलब क्या होता है? फुल, फुल फॉर्म क्या होता है इसका? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या होता है? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम।
तो हो गया ऑप्शन ए राइट। आगे बढ़ते हैं। ट्रिटियम, ट्रिटियम निम्नलिखित में किसका समस्थानिक है? ट्रिटियम निम्नलिखित में किसका समस्थानिक है? तो ये होता है आपका हाइड्रोजन का। किसका होता है? हाइड्रोजन का होता है। किसका होता है? हाइड्रोजन का। तो ट्रिटियम का जो होता है, ट्रिटियम का फॉर किस तरह से इसको लिख सकते हैं? हाइड्रोजन का एक तरह का समस्थानिक का मतलब क्या समझते हैं? आइसोटॉप्स। क्या होता है समस्थानिक का मतलब इंग्लिश में? आइसोटॉप। तो, तो ट्रिटियम किसका आइसोटॉप है या किसका समस्थानिक है? तो हाइड्रोजन का है। तो इसको कैसे दर्शाते हैं? एच पे पावर, एच पे पावर थ्री और वन, ठीक है। ट्रिटियम का ये हो गया। और दो अन्य होते हैं हाइड्रोजन के, दो जो आइसोटोप या समस्थानिक होते हैं, इसके दो अदर समस्थानिक और कौन-कौन होते हैं वो भी जान लेते हैं उनका नाम। तो एक होता है आपका अदर जो होता है दो, वो एक होता है प्रो प्रोटियम, प्रोटियम जिसको हम कैसे लिखते हैं एच पे ऐसे, और एक होता है ड्यूटेरियम। क्या होता है? ड्यूटेरियम, जिसको लिखते हैं टू वन एच, ठीक है ना। तो एक होता है प्रोटियम, ये आपका पो है, ठीक है, ये आपका प्रोटियम, ड्यूटेरियम, और एक होता है ट्रेटियम। तो सबको कैसे दर्शाते हैं? इस तरह से दिखाते हैं। और ट्रेटियम के बारे में एक और अन्य बात जानकारी लिख लीजिए। ट्रेटियम जो आपका होता है वो ये होता है रेडियो, रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स होता है। ये क्या होता है आपका ट्रिटियम जो होता है रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स होता है, ठीक है। तो ये जुड़े हुई जानकारी थोड़ा थोड़ा आपको हेल्प करेगा नॉलेज को गेन करने में, ठीक है। मेरी जितनी कोशिश रहेगी आपको मैं बताऊंगा। 51 नंबर चलते हैं। ऊतक संवर्धन द्वारा जीवाणु और विषाणुओं से मुक्त पौधा का पौधा को प्राप्त करने का उत्तम विधि है। ऊतक संवर्धन द्वारा जीवाणु और किसके द्वारा? ऊतक संवर्धन द्वारा जीवाणु और विषाणु से मुक्त, मतलब जीवाणु और विषाणु मतलब उसमें नहीं लगा हो, कीड़ा मुक्त पौधा प्राप्त करने का उत्तम विधि क्या है? वो सबसे अच्छा विधि है आपका सूक्ष्म प्रबंधन। क्या है? सूक्ष्म प्रबंधन, जिसे आप माइक्रो प्रोफेशन प्रोफेशन प्रो माइक्रो प्रोपेशेशन भी कहते हैं, ठीक है। तो आपका ऑप्शन बी राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन आवृत्ति का बेहतर वर्णन करता है? आवृत्ति मतलब क्या हो गया? फ्रीक्वेंसी हो गया ना। आवृत्ति का मतलब क्या हो गया?
फ्रीक्वेंसी होगा, जिसे स्मॉल एफ से इंडिकेट करते हैं। तो बोल रहा है कि आवृत्ति का निम्नलिखित कथन मतलब दिया हुआ है, उसमें से आवृत्ति को कौन अच्छा से दर्शा रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है, तो वो आपको बताना है। तो देख लेते हैं, एक स्ट्रिंग से दूसरे स्ट्रिंग के बीच की तरंग दूरी अलग अगर एक हो, नहीं ये नहीं होगा। ध्वनि तरंग द्वारा प्रति सेकंड तय की गई दूरी, ध्वनि तरंग द्वारा एक सेकंड में तय की गई दूरी, नहीं दूरी नहीं होता है। एक सेकंड में पूरी की गई दोलन की कुल संख्या, हाँ ये होता है, संख्या पे होता है। ध्वनि तरंग की आवर्त उत, उत्पन्न अधिकतम विभोग, नहीं ये भी नहीं होता। तो आपका जो फ्रीक्वेंसी होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, वन बाय टी, ये नहीं होता है। तो ये F by one by T होता है। और इसका जो एफ का एसआई मात्रक होता है, फ्रीक्वेंसी का मात्रक क्या होता है, हर्ज होता है, ठीक ना। तो ये हो गया। तो आपका एफ क्या बताता है कि एक सेकेंड में पूर्ण किए गए दोलन की कुल संख्या आपको क्या कहलाती है, आवर्त कहलाती है। क्या कहलाती है, आवर्त कहलाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा का उपयोग होता है। वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा का उपयोग किसमें होता है, जिसे आप इंग्लिश में ये जो गुप्त ऊष्मा है, गुप्त ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा को इंग्लिश में क्या होते हैं, लैटेंट हीट बोलते हैं, ठीक है, लैटेंट हीट बोलते हैं। तो गुप्त ऊष्मा का उपयोग किसमें होता है, वाष्पीकरण जब हो रहा होता है, हो रहा होता है तो गुप्त ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा का उसमें क्या रोल होता है, ये पूछ रहा है आपसे। तो गैस या वाष्प अवस्था में कणों की गतिज ऊर्जा को बढ़ाता है, नहीं। हिमांक बिंदु पर ठोस कणों के बीच आकर्षण बल से बाहर निकलता है, नहीं। हिमांक थोड़ा होगा, ठोस, जब यहाँ वाष्पीकरण हो रहा है तो कोई चीज़ का क्या हो रहा है, गर्म हो रहा होगा ना, ये नहीं होगा। क्वथनांक पर द्रव के कणों के बीच आकर्षण बलों से निकलते हैं, हाँ ऑप्शन सी राइट है, ऑप्शन डी नहीं है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन सी राइट हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। धुंसा रंध, धुंसा रंध वाला पौधा, धुंसा रंध वाला पौधा कौन है आपका, ऑप्शन डी नेरियम कनेर है। पृथ्वी के वायुमंडल में पाए जाने वाली गैसों में ना, नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? तो पृथ्वी पर, पृथ्वी के वायुमंडल में पाए जाने वाली गैसों में जो नाइट्रोजन होता है, जो हमारा नाइट्रोजन होता है, इंग्लिश में नाइट्रोजन होता है, उसकी मात्रा कितनी होती है, 78% होती है। कितनी मात्रा होती है, 78% होती है।
आपका क्या है, आपका आपका दशमलव में दिया हुआ, क्या दिया हुआ है, दशमलव में दिया हुआ है, तो दशमलव दशमलव में भी हम बता देते हैं आपको। तो ये 78 परसेंट होती है, लेकिन अगर देखा जाए तो इसका एक्चुअली मान होता है 78.08 परसेंट होती है, ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे, डेसिमल में बदल लेते हैं। तो कुछ नहीं, डेसिमल में बदलने के लिए क्या तरीका है, 78 प्रतिशत उड़ेगा तो नीचे 100 और ये दशमलव उड़ेगा तो नीचे 100, ठीक है। तो 78 08 और यहाँ बन गया चार गो जीरो। अब चार जीरो के लिए इस जीरो के लिए आठ, इस जीरो के लिए ये जीरो, इस जीरो के लिए ये आठ, इस जीरो के लिए ये सात, और ये वन बदल गया डेसिमल में और ये एक जीरो। तो आपका देखिए ऑप्शन मैच कर रहा है, ऑप्शन बी। तो यहाँ पर आपको डेसिमल में पूछ लिया था तो दशमलव में बताना है तो ऐसे बता सकते हैं, और प्रतिशत में पूछे तो आप 78 प्रतिशत याद रख सकते हो कि पृथ्वी के वायुमंडल में नाइट्रोजन की संख्या मतलब मात्रा कितनी होती है, तो 78 परसेंट होती है। आगे बढ़ते हैं, लेंस की शक्ति की इकाई क्या होती है? लेंस, पावर ऑफ लेंस, जिसे क्या बोलते हैं, power of lens. Power of lens जो होता है उसे इंडिकेट करते हैं पी से। तो यहाँ बोल रहा है लेंस की शक्ति का इकाई पी, मतलब यहाँ पर क्या है, HINDI वाले लोग इसको बोलते हैं शक्ति, शक्ति, ठीक है। तो पी बराबर क्या होता है, पी बराबर फॉर्मूला क्या होता है, वन बाय एफ होता है, ठीक है ना। एफ को क्या बोलते हैं यहाँ पर, फोकस, फोकस दूरी होता है, ठीक ना। तो एफ बराबर क्या होता है, फोकस दूरी। और तो यहाँ पर आपको पूछा है कि लेंस की शक्ति की इकाई क्या होती है, ऐसा यूनिट पूछा है, क्या पूछा, ऐसा यूनिट। तो याद रखिएगा उसका होता है डायोप्टर होता है, जिसे इंडिकेट करते हैं डी से, ठीक है। तो आपका ऑप्शन बी राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं, बैक्टीरिया काई और कवक में क्या आम है? तो हमेशा याद रखिएगा बैक्टीरिया काई और कवक में जो आम होता है वो है आपका कोशिका भित्ति उसमें उपस्थित रहता है, उपस्थित मतलब प्रेजेंट रहता है, तो ऑप्शन ए राइट। आगे बढ़ते हैं, किसी चालक से किसी चालक से दो मिनट तक एक एम्पियर की, चालक मतलब यहाँ पर क्या हो गया, इंग्लिश में जो बच्चे पढ़ रहे हैं इंग्लिश में हो गया ये कंडक्टर, ठीक है। अगर किसी चालक से, अगर किसी कंडक्टर से दो मिनट टाइम दिया हुआ आपको कितना, दो मिनट, और करंट क्या दिया हुआ है वन एम्पियर। एम्पियर किसका ऐसा यूनिट होता है, करंट का, ठीक है। करंट को करंट को इंडिकेट करते हैं आई से, करंट को इंडिकेट करते हैं आई से। वन एम्पियर दिया हुआ है कि धारा प्रवाहित होने में आवेश का मान क्या, आवेश मतलब क्या हो गया, आवेश का मतलब हो गया चार्ज। आवेश का मतलब क्या हो गया? चार्ज, जिसे इंडिकेट करते हैं क्यू से, ठीक ना। तो यहाँ पर आपसे पूछा क्या है, क्यू का मान पूछा है। क्यू का ऐसा यूनिट क्या होता है? कूलाम होता है। क्या होता है? कूलाम होता है। तो हम लोग फार्मूला क्या जानते हैं? हम लोग फार्मूला जानते हैं, हम लोग फार्मूला जानते हैं कि आई बराबर क्यू बाय टी, यही जानते हैं। तो इस फार्मूला में क्यू, क्यू का मान निकालना है तो क्यू इधर आ गया, आई इधर गुना टी, तो क्यू इधर, और आई, आई हमारा कितना है? वन एम्पियर, वन, और टी यहाँ पर क्या है? दो मिनट। तो मिनट को किस में बदल लेते हैं? आवर्स में। तो साठ से गुना करना होगा तो एक सौ बीस आवर्स, ठीक है। सेकेंड में बदलना होगा ना, एक सौ बीस सेकेंड में बदलना होगा, रुक जाइए, एक मिनट में साठ सेकेंड होता है, सॉरी यहाँ पर मैं थोड़ा गलती हो गया। इसको मिनट को किस में बदल लेंगे? सेकेंड में बदल लेंगे। तो एक मिनट में, एक मिनट में कितना सेकेंड? साठ सेकेंड। तो साठ सेकेंड को दो से गुना कर दिए तो कितना? एक सौ बीस सेकेंड हो गया, ठीक है, एक सौ बीस सेकेंड। अब यहाँ पर एक सौ बीस रख देते हैं तो क्यू का मान कितना होगा? एक सौ बीस कूलाम। कितना मान आ जाएगा? एक सौ बीस कूलाम। तो आपका ऑप्शन डी राइट हो गया। तो मैं आपको पूरा बताने का प्रयास किया हूँ अच्छे से। आगे बढ़ते हैं। सिरका किसका विलयन है? सिरका किसका विलयन है? तो सिरका जो है, सिरका में एक एसिड पाया जाता है, उस एसिड का नाम बताइए आप लोग। तो वो एसिड होता है एसिटिक, एसिटिक एसिड होता है। वो उसमें क्या होता है? सिरका में एसिटिक एसिड पाया जाता है। तो एसिटिक एसिड प्लस इसमें क्या मिला होता है? पानी। इसका मिश्रण होता है क्या? सिरका। तो एसिटिक एसिड के जो प्रतिशत होती है और पानी मिला के जो प्रतिशत होता है, दोनों फाइव परसेंट से एट प्रतिशत तक होता है। तो ऑप्शन आपका यहाँ से राइट क्या हो गया? डी। आगे बढ़ जाते हैं। जनसंख्या में भारत की वैश्विक स्थिति क्या है? तो प-, पहले तो दूसरा पे था, लेकिन अभी के आज का जो प्रेजेंट समय है, आज अभी का जो वर्तमान समय है, वर्तमान समय में जनसंख्या के दृष्टि से भारत का स्थान क्या है? पहला है। क्या है? पहला है। ऑप्शन ए राइट हो गया। कलपक्कम किस लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए कलपक्कम जो है ये, ये स्थान है कहाँ पर? ये आपका तमिलनाडु में है। ये आपका स्थान कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। और ये किसके लिए प्रसिद्ध है कलपक्कम? तो ये आपका नाभिकीय ऊर्जा के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? तो नाभिकीय ऊर्जा के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
20 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से एक 20 मीटर प्रति सेकंड, तो ये आपका क्या हो गया, इससे देखिए पकड़ने सीखिए, ऐसा यूनिट आपको अगर याद होगा तो पकड़ सकिए। स्पीड का ऐसा यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकेंड या किलोमीटर पर आवर, ऐसा अगर लिखा रहे तो वो क्या हो गया आपका स्पीड हो गया। स्पीड मतलब क्या हो गया, गति हो गया, ठीक ना। तो यहाँ पर इसका मतलब जो स्पीड दिया हुआ है, गति दिया हुआ है, HINDI में लिख दे तो गति दिया हुआ है, वो क्या दिया हुआ है, 20 मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है। की रफ्तार से एक सरल रेखीय पथ पर चल रही बस का त्वरण, त्वरण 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 का इंग्लिश में ए से इंडिकेट करते हैं, एसिलेशन जिसे बोलते हैं, वो कितना है, चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ए का मतलब यहाँ से क्या इंडिकेट कर रहा है, एसीलरेशन, ठीक ना। दो सेकेंड का पश्चात इसकी चाल क्या होगी, और टाइम आपको दिया हुआ है दो सेकेंड, ठीक है। तो हम लोग को याद है आप लोग को, यहाँ पर आपको स्पीड, यहाँ पर आपको क्या क्या दिया हुआ है, स्पीड दे दिया, गति दे दिया, त्वरण दे दिया, मतलब एक्सेलरेशन दे दिया, टाइम मतलब समय दे दिया है। तो इससे आपको बोल रहा है कि दो सेकंड के पश्चात उसकी चाल क्या होगी, चाल मतलब स्पीड क्या होगी, यही पूछा है, ठीक ना। तो देख लेते हैं, तो हम लोग जाएंगे किस पे, हमको याद करना होगा किसको, अकॉर्डिंग टू द गतिज का पहला नियम, किसको याद करना होगा, गति का प्रथम समीकरण। गति का गति गति का प्र, प्रथम समीकरण क्या होता है, v minus U by U बराबर v माइनस यू बराबर ए टी होता है। यहाँ v हो गया फाइनल वेलोसिटी और u हो गया इनिशियल वेलोसिटी मतलब प्रारंभिक। तो यहाँ पर u आपको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 20। तो ये आपका क्या दिया हुआ है, u दिया हुआ है, तो ये आपका 20 हो गया। A आपका दिया हुआ है चार और t दिया हुआ है दो, ठीक ना। तो v माइनस बीस बराबर आठ, तो v बराबर अट्ठाईस मीटर पर सेकेंड। तो आपको इनिशियल वेलोसिटी पूछा था, देखिए दिया हुआ क्या था, 20 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से एक सरल रेखीय पथ पर चल रही है। पहले है ना कोई गाड़ी जैसे आप चलाना स्टार्ट किए, उसको आप 20 मीटर प्रति सेकंड से चला रहे हैं एक, एक सीधी रेखा पे, एक सीधी रोड पर, ठीक है। यहाँ दिया हुआ है सरल रेखीय पथ पर चला रहे हैं, और बस का जो आप त्वरण रखे हैं, एक्सेलरेशन जो रखे हैं, वो कितना रखे हैं, चार मीटर पर सेकंड रखे हैं। लेकिन आप क्या कर रहे हैं, कुछ समय बाद जो है ना दो सेकंड के पश्चात उसकी चाल, मतलब दो सेकंड के पश्चात उसका चाल आपसे पूछा है कि अभी तो शुरू में बीस, बीस मीटर, बी, बी, बीस मीटर प्रति सेकंड चला रहे हैं, लेकिन दो, दो सेकंड के बाद उसका चाल में क्या अंतर आएगा वो वाला पूछा है, मतलब फाइनल वेलोसिटी पूछा है आपसे। यहाँ पर क्या पूछा है, फाइनल वेलोसिटी। तो उसके लिए क्या होगा, आपका गति का प्रथम नियम ये वाला कहता है, रूल याद करना होगा और उसमें वैल्यू पुट कर दीजिए और निकल जाएगा आपका कि दो सेकेंड बाद, दो सेकेंड बाद गाड़ी का जो स्पीड होगा वो क्या होगा, 28 मीटर पर सेकेंड होगा, ठीक है। आगे चलते हैं। जीवन का भौतिक आधार है। जीवन का भौतिक आधार क्या है? जीवन का भौतिक आधार है आपका जीव द्रव। जीवन का भौतिक आधार है जीव द्रव। ये सिद्धांत जो है, ये जो प्रिंसिपल है, ये सिद्धांत की जो खोज की थी, ये खोज किसने की थी कि जीवन का भौतिक आधार जीव द्रव है, इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी खोज की थी हैक्स, हैक्सलेन, हैक्सलेन ने इसकी खोज की थी, ठीक है। कब की थी? तो 1963 में की थी, ठीक है। कि जो जीवन का, जीवन का आधार जो होता है, भौतिक आधार होता है, वो किस पे निर्भर है? जीव द्रव पर निर्भर है। और इसकी खोज हैक्सलेन ने की थी, 1963 में की थी, ठीक है। और वास्तव में जो ये जीव द्रव है ये होता क्या है, तो ये वास्तव में इसको भी जान लेते हैं कि जीव द्रव होता क्या है। तो वास्तव में हमारी, वास्तव में हमारी कोशिका में पाया जाने वाला गाढ़ा द्रव्य होता है। क्या होता है ये? जो जीव, जीव द्रव होता है वो क्या होता है? हमारी कोशिका में पाया जाने वाला एक गाढ़ा द्रव होता है, एक लिक्विड होता है, ठीक ना। इसकी खोज की थी हैक्सलेन ने, कब की थी? 1963 में की थी। और ये जीवन का भौतिक आधार होता है, ठीक ना। अब हमारा 64 अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस ईंधन को पर्यावरण स्नेही माना जाता है? मतलब कौन सा जो ईंधन है उसको पर्यावरण स्नेही, मतलब लवर ऑफ इन्वायरमेंट माना जाता है, मतलब पर्यावरण को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है, वो कौ-, वो कौन सा ईंधन है? तो वो आपका पेट्रोल नहीं है, पेट्रोल तो जलाते हो तो धुआं निकलता है ना। और द्रव एलपीजी भी नहीं है, डीजल भी नहीं है, आपका कौन है? जो आप घर में सीएनजी, सीएनजी जो यूज़ करते हो, जो घर में यूज करते हो उससे देखते हो धुआं नहीं निकलता है, इससे कोई भी पॉल्यूशन होता है क्या? इससे कोई भी, इससे कोई भी पॉल्यूशन या प्रदूषण लिखने में जो है ना गड़बड़ा जाता है। इसमें क्या होता है, कोई भी प्रदूषण नहीं होता, इसमें कोई भी प्रदूषण नहीं होता है। अगर प्रदूषण नहीं करता है, जो घर में हम जो सीएनजी का यूज करते हैं, तो वो हमारे लिए क्या है, पर्यावरण का क्या है, मित्र है, पर्यावरण का क्या है, दोस्त है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। जी का वर्तमान मान लगभग कितना होता है, तो ये सब बच्चे को याद होगा जो भी साइंस स्ट्रीम से होंगे, six point six seven into ten to power minus eleven newton metre पर newton metre square पर के जी होता है, पर के जी स्क्वायर होता है, ठीक है। तो यहाँ जी का भी फॉर्मूला याद कर लीजिएगा। जी का फॉर्मूला क्या होता है, एफ बराबर जी गुना में M one into M two बराबर आर का स्क्वायर। ये मास है, ठीक है, और ये रेडियस है अर्थ का, और यहाँ पर जी है, तो ये आपका हो गया फोर्स में आता है, तो ये हो गया न्यूटन इसका एसआई यूनिट, ठीक है। तो हो सकता है आपका एग्जाम में पूछ दे, जी का फॉर्मूला पूछ दे, तो इसलिए आप याद रखिएगा ये होता है। और जी का जो ये वैल्यू होता है ये कितना होता है, six point six seven into ten to power minus eleven newton metre square पर के जी, ठीक है। तो आज का ये लास्ट क्वेश्चन हो गया दोस्त लोग। दोस्तों बीस क्वेश्चन आपका डीएलएड Bihar Deled में पूछा जाता है साइंस से, तो वो बीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर के थे हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। तो जो भी बच्चे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन के बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे कि आपका जो अगला वीडियो चैनल पर लोड हो तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंच सके। और आप चैनल से जुड़े रहो, आपको यहाँ पर सारा कंटेंट, सारा सब्जेक्ट का Practice set करवाया जाएगा। अभी आपका Reasoning और इंग्लिश का पंद्रह पंद्रह Practice set कंप्लीट हो गए हैं, Reasoning में सोलह Practice set कंप्लीट हो गए हैं, तो उसको भी जाकर देखिए और अपना एग्ज़ाम की तैयारी को पूरे अच्छे तरह से कीजिए। और हमेशा ध्यान रखिए एक बात, हमेशा गवर्नमेंट कॉलेज के लिए तैयारी करना है, ठीक है ना। जब भी करना है तो गवर्नमेंट कॉलेज के लिए तैयारी करना है, सोच कर बैठिए, क्योंकि उसमें आपका फ़ी बहुत कम लगेगा और आपका अच्छा भी हो जाएगा, ठीक ना। तो तैयारी करते रहिए। और प्रीवियस ईयर कभी भी तैयारी करने के लिए प्रीवियस ईयर को एक साधन बनाइए, क्योंकि प्रीवियस ईयर आपको एक सही डायरेक्शन दिशा देता है, ठीक ना। इससे घबराना नहीं है। ये हमेशा मत सोचे कि हम नहीं पढ़े हैं तो प्रीवियस ईयर पे डायरेक्ट आने में क्या होता है, बहुत बच्चे लोग को घबराहट होती है, तो ऐसा नहीं करना है, घबराना नहीं है। आप करके देखो, आपको एक दो Practice set में थोड़ा सा समय लगेगा, लगेगा कि नहीं बोरिंग है, नहीं, लेकिन उसको करना है, उसको कॉपी में नोट करना है और उसी का रिवीजन करना है जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होता है। एग्ज़ाम होगा फिर आप मेरे चैनल पे ही मिलना और बोलना कि कितना आपका Practice set बहुत मदद करेगा आपका एग्ज़ाम में, ठीक है। तो थोड़ी बातें आपसे लास्ट में कर लेते हैं, इसके लिए अगर बोरिंग लगता है तो आप स्किप भी कर सकते हो, और अच्छा लगे बात को तो आप अपने लिए उसको अनुसरण में लाओ तो आपको हेल्प मिलेगा। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।